इस वीडियो में हम देखेंगे कि scope of variables क्या होता है Python में। उसके साथ हम ये भी देखेंगे कि कि local scope और global scope क्या होता है। देखते हैं। आप जब किसी भी Python प्रोग्राम में वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, वेरिएबल क्रिएट करते हैं, तो वो कौन से रीजन में उसको आप एक्सेस कर सकते हैं, उस वेरिएबल की वैल्यू कहाँ कहाँ पे पूरे प्रोग्राम में, फंक्शन के अंदर, बाहर या पूरे प्रोग्राम में उसको एक्सेस कर सकते हैं कि नहीं, वो scope of variables define करता है। वेरिएबल आपने डिफाइन तो कर दिया प्रोग्राम में, लेकिन उसको आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, उसकी वैल्यू कहाँ कहाँ पे उठा सकते हैं, ये सब हम scope of variable में डिस्कस करेंगे। Python में दो तरह के scope होते हैं, local और global. देखते हैं सबसे पहले local scope. जब आप किसी फंक्शन में मानिए, अब मानिए अगर आप किसी फंक्शन में एक वेरिएबल को डिफाइन करेंगे, वैल्यू असाइन करेंगे, तो उसका scope local रहेगा। मतलब आप वो वेरिएबल वैल्यू एक्सेस सिर्फ उस फंक्शन में ही कर सकते हैं जिसके अंदर उसको डिफाइन किया। बाहर से करेंगे तो एरर आ जाएगा। ओके, देखो इसमें लिखा है the value of that variable can not be access from outside the function. मतलब बाहर फिर आप उसको एक्सेस नहीं कर सकते क्योंकि उसका scope local है। एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए हम पाईचार्म आईडी में रन करेंगे। पहले क्रिएट करते हैं प्रोजेक्ट, फाइल पे गए, फाइल पे गए, न्यू प्रोजेक्ट, यहाँ पे नाम दे देते हैं Python scope of variables, create पे क्लिक कीजिए। अब देखिए हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे जाएंगे, नई फाइल क्रिएट करते हैं, Python फाइल। मैंने इसको नाम दे दिया डेमो दे देते हैं। एंटर प्रेस करूंगा तो डॉट पी वाई अपने आप क्रिएट कर देगा वो। देखिए डेमो डॉट पी वाई हमारी Python फाइल बन गई। अब सबसे पहले हमने चेक करना था local scope, ठीक है। local scope के लिए ये देखिए हमने कमेंट ऐड कर दिया। अब local scope के लिए सबसे पहले हम एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। हम आगे देखेंगे फंक्शन क्या होता है, लेकिन यहाँ पे हम आसानी से देख लेते हैं। एक फंक्शन क्रिएट किया हमने डी एफ यूज़ करके। डी एफ हमारा कीवर्ड है। फंक्शन का नाम हो गया डेमो हमारा, मैंने क्रिएट किया, अंदर मैंने एक वैल्यू डाल दी हंड्रेड, ठीक है। अब उस वैल्यू को प्रिंट कर दिया, मतलब अब हमारा फंक्शन के अंदर का वेरिएबल है ये, इसका scope फंक्शन के अंदर ही है। अब मैं जब फंक्शन को कॉल करूँगा तो हमारा ये प्रिंट हो जाएगी वैल्यू कौन सी, ए is equal to hundred, ठीक है। तो ये फंक्शन ये रहा, उसका scope यहाँ तक था, इसके अंदर ही हमने डिक्लेयर किया, इसके अंदर ही प्रिंट कर दिया बस, तो कोई एरर नहीं आएगी, हमारा local scope है। जब मैं राइट क्लिक करके उसको रन डेमो पे क्लिक करूँगा, देखिए हंड्रेड आ गया, कोई एरर नहीं आई, मतलब यहाँ से हमने कॉल किया और अंदर ही अंदर सारा काम खत्म हो गया, मतलब हमारा local scope हमने प्रूव कर दिया। अब हमारी बात आई कि अगर हम इसको बाहर से एक्सेस करेंगे तो एरर आएगी कि नहीं, बिल्कुल आएगी। करके देख लेते हैं। ये प्रिंट है हमारा, प्रिंट है, मैंने इसको हटाया यहाँ से, मैंने इसको यहाँ पे प्रिंट कर दिया। देखिए यहाँ पे एरर आएगी, मैं पहले लिख देता हूँ एरर, यहाँ पे, यहाँ पे एरर आएगी, देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पे नीचे लाइन आ गई, मतलब ये एरर है क्योंकि हमारा फंक्शन तो यहीं पे था, हमने इसको बाहर कर दिया, एक्सेस क्रिएट यहाँ कहता है, एक्सेस बाहर कर दिया, तो scope तो अंदर ही था, बाहर तो था नहीं, तो एरर आ जाएगी। राइट क्लिक किया मैंने, रन डेमो, देखिए नेम एरर आ गई name A is not defined क्योंकि वो तो बाहर वाले को तो पता ही नहीं ए क्या है, वो तो स्कोप के अंडर ही था, ठीक है? इसको ठीक करने के लिए हम फिर से इसको कमेंट कर देते हैं ताकि आपको याद रहे। मैंने इसको यहाँ पे फिर से प्रिंट कर दिया। अब देखिए स्कोप के अंदर ही सारा काम खत्म हो गया। अब राइट क्लिक करके रन डेमो करेंगे, कोई एरर नहीं आएगी, ठीक है जी? ये हमारा हो गया। अब हम आगे जाते हैं global scope में। देखिए global scope क्या होता है? अगर हमने ये फ़ंक्शन के बाहर क्रिएट किया है, कोड की जो बॉडी है, पूरा का पूरा प्रोग्राम उसको यूज़ कर सकता है उस वेरिएबल, क्योंकि उसका global scope, global का मतलब होता है हर जगह हर जगह यूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, फ़ंक्शन के बाहर क्रिएट करेंगे सेम प्रोग्राम, ठीक है ना? फ़ंक्शन के बाहर वेरिएबल डिफाइन करेंगे, इनिशियलाइज करेंगे, करते हैं। अब ये हमारा प्रोग्राम था, अगला प्रोग्राम क्रिएट करते हैं, right click new Python file, demo two कर देते हैं इसको, एंटर प्रेस किया। अब इसमें होगा हमारा global scope of variables, ठीक है जी। हमने क्या करना है, सबसे पहले मैंने आपको कहा था हम सीधा ही डिफाइन कर देंगे, एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया। अब सेम फ़ंक्शन क्रिएट करेंगे फिर से। अब देखिए मैंने फ़ंक्शन क्रिएट कर दिया डेमो नाम का, ये फ़ंक्शन डेफिनेशन है, ठीक है। अब क्या है, मैंने ये ए था हमारा, इसका global scope होगा, क्यों? क्योंकि ये फ़ंक्शन के बाहर है हमारे, तो मतलब एक global scope हो गया, ठीक है। लिख देते हैं global. अब इसको मैंने यहाँ पे प्रिंट किया, कोई एरर नहीं आएगी फ़ंक्शन के अंदर। इसको मैं बाहर प्रिंट करता हूँ स्कोप के बाहर, तब भी कोई एरर नहीं आएगी। मैंने इसको डेमो को कॉल कर दिया यहाँ पे, फ़ंक्शन कॉल। इसके बाद भी मैं एक बार इसको फिर से प्रिंट कर देता हूँ। तीन जगह हम एक्सेस कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमने इसको ग्लोबली यहाँ पे क्रिएट किया, वेरिएबल वैल्यू साइन किया है। राइट क्लिक कीजिए, डेमो टू पे क्लिक कीजिए। अब देखिए एरर नहीं आएगी क्योंकि तीन जगह पे हमने इसको एक्सेस कर लिया। ये हमारा हो गया जी global scope of variables, ये हमने कर दिया। अब हमारे पास एक और तरीका है, global की वैल्यू हम इसके अंदर भी चेंज कर सकते हैं। कैसे? global keyword यूज़ करके। देखिए global keyword यूज़ करके हम value of a global variable को चेंज कर सकते हैं, change the value of a global variable, ठीक है। ये इसका सिंटेक्स है, global आगे वेरिएबल नेम, ये लिखते ही आपका global वेरिएबल की जो वैल्यू है वो यहाँ पे आप सीधा ही कहीं पे भी होंगे, फ़ंक्शन के बाहर या फ़ंक्शन के अंदर, आप इसकी वैल्यू global वेरिएबल की चेंज कर सकते हैं, ठीक है। To change the value of a global variable inside the function we can use the global keyword. This would allow us to change the variable value inside the function. तो देखते हैं। अब देखिए मैंने ये प्रोग्राम कॉपी किया, मैं इसी को ही राइट क्लिक करके नया क्रिएट करूँगा Python file demo three, enter press कर दूंगा, क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, अब ये सेम, ठीक है, अब ये सेम है, ये वही प्रोग्राम है बिल्कुल, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, हमने इसको रन किया तो आपको पता ही है क्या आएगा।
देखिए हमारा प्रोग्राम आ गया ये, हमने इसमें क्या किया है, वही प्रोग्राम है। अब मैं इसको रन करूँगा तो हमारा यहाँ पे प्रिंट ए हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि हमने ये फ़ंक्शन के बाहर डिफाइन किया है। अब हमें इसकी वैल्यू चेंज करनी है। हम कैसे करेंगे, मैंने लिखा है global keyword यूज़ करके। तो मैं को फ़ंक्शन के अंदर इसकी वैल्यू चेंज करनी है, अंदर ही मैं चेंज कर दूँगा इसको, ठीक है। तो मैंने तो मैंने यहाँ लिखा global keyword, मैंने आपको बताया था सिंटेक्स global वेरिएबल नेम बस। अब जो नया वैल्यू डालनी है आपको वो डाल दीजिए, मैंने टेन डाल दी। अब हमारी global की वैल्यू हो गई टेन। इसको मैं यहाँ बाहर भी प्रिंट कर देता हूँ। अब अब देखते हैं क्या वैल्यू आती है टोटल में। अब देखिए टेन और टेन आ गई, मतलब ऊपर तो हमने सौ असाइन की थी, बट अंदर आती हमने इसको चेंज कर दिया। चेंज यहाँ पे किया, वैल्यू असाइन पूरे प्रोग्राम पे हो गई। अब हमारा सौ था ए की वैल्यू अब टेन हो गई हर जगह, और ये दोनों जगह प्रिंट भी हो गई। ठीक है जी, आपने प्रिंट किया और ये वैल्यू देखिए फिर से ये हमारी टेन टेन आ गई, मतलब हमने अंदर ही अंदर वैल्यू चेंज कर दी। कॉल के बाद जो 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 अंडर वैल्यू है बाहर है वो सब हमारी हंड्रेड हो गई। हमने जो global वैल्यू चेंज कर दी, अब वो वैल्यू सीधा सौ से दस हो गई है। ठीक है, इसको आप आसानी से लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, जैसे ये हमारा आउटर वैल्यू थी, बाहर की थी आउटर मतलब, और ये हमारी इनर वैल्यू थी। इनर वैल्यू ने उसको ओवरराइट कर दिया आउटर वैल्यू को, और हमारे पूरे प्रोग्राम की वैल्यू इनर इनर की तरह ही होगी, मतलब टेन ही हो गई। ठीक है जी, ये हमने global वेरिएबल की वैल्यू को चेंज कर दिया। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कैसे हम आसानी से समझ सकते हैं कि scope ऑफ वेरिएबल्स क्या होता है Python में। हमने local, global scope और global वैल्यू, वेरिएबल वैल्यू कैसे चेंज करते हैं वो भी देखा। धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।